असलाम अलेकूम डियर स्पूरेंट मैं डॉक्टर आसिम हूँ और मैं आपको विलकम करता हूँ अपनी MCQ स्रीज में जो के मेरे YouTube चैनल पे मेरे TikTok पे और मेरे Facebook पे जारी है और आज का जो एमसी को में लेकिया है और इसमें आपके सामने एक female reproductive system की डाइगराम है अब आप लोगोंने सवाल परना है उनके जोग देना है सवाल किया है कि this is the diagram of female reproductive system ये female reproductive system की diagram है आप देखना है और इसमें different parts और हमने 1,2,3,4,4,4 नमबर से लेविल किया है observe this diagram and choose the side of zygote formation and embryonic development अब आपने इस diagram को observe करना है और इसमें देखना है कि किस जगह पर जाइगोर्ट फॉर्म होगा और जाइगोर्ट फॉर्म होने के पास इसकी embryonic development होगी यहां पर हमाँ पर option A, B, C और D मौजूद है क्या यह option 1 & 2 है क्या option 2 & 3 है क्या option 3 & 4 है यह option 4 & 1 है यह वीडियो को पॉस्ट करें और यहां पर इसका जवाब देख जी अगर आपने इसका आपको बड़ा पसंद आया होगा सवाल मैं बहुत जाद आपके लिए one short series भी शुरू कर रहा हूं जिसमें आपके लिए मैं पूरी MDCAD की त्यारी के लिए पूरे-पूरे chapters के इंचानला lecture जो है वो उसमें अप्लोड कर दिया करूंगा तो उससे भी आपको बड़ी help मिलें बस आपने ट्यून इन करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है वीडियो को लाइक करना है और मुझे फॉलो करना है और अपने दोस्तों को इक सी वारे बताना है ताकि उनको इफायद हो ठीक है तो मैं जाज के सवाल अपने खायल नहीं अला आफे